So hello guys, welcome to Abhijeet vlogs. आज हम नया टॉपिक लेके आए हैं। कई लोगों के क्वेश्चंस आ रहे थे कि micro hybrid क्या है। हमारे सामने खड़ी है Scorpio classic एस, जो कि Scorpio का base model है। आप देख सकते हैं गाड़ी में यहाँ पे micro hybrid की बैजिंग है। ये micro hybrid आपने हर Scorpio पे लिखा देखा होगा। आज हम डिस्कस करते हैं micro hybrid है क्या। तो इसको ये समझने के लिए मेरे को आपको गाड़ी के अंदर लेके चलना पड़ेगा। तो चलते हैं गाड़ी के अंदर। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, हम गाड़ी के अंदर आ चुके हैं। micro hybrid क्या है ये हमें समझने के लिए अब जो करना है, उसका मेन पार्ट जो शुरू होता है वो शुरू होता है इस बटन से। जैसा कि आप यहाँ स्टीयरिंग के नीचे देख सकते हैं, यहाँ आपको तीन कंट्रोल्स दे रखे हैं। जो पहला वाला है वो है हेडलाइट अप एंड डाउन करने का, जो कि आप बीम में है उसे एडजस्ट कर सकते हैं। दूसरा वाला जो है वो है हमारी फ्यूल कैप ओपन करने का, जब हम रिफ्यूलिंग करते हैं। तीसरा जो स्टार्ट एंड स्टॉप बटन आपके सामने नजर आ रहा है, ये है micro hybrid का बटन। अब ये काम कैसे करता है? ये micro hybrid सरकार की तरफ से जो लॉन्च करा गया है, mahindra ने जो इसे अप्लाई करा है, उसका मेन मोटो ये है कि जैसे कि मर्सिडीज और बीएमडब्ल्यू जैसी गाड़ियां हैं उनमें भी ये ऑप्शन आता है। जैसे कि इसका मेन फंक्शन क्या होता है, जैसे कि अभी मैं ये गाड़ी स्टार्ट करता हूँ, ये मैंने गाड़ी स्टार्ट करी, उसके बाद जैसे ही मैं इस गाड़ी का सेल्फ लूँगा गाड़ी मेरी स्टार्ट हो जाएगी। उसके बाद हम देखेंगे कि ये जो स्टार्ट एंड स्टॉप वाला जो लाइट है, इसमें आपको देख रहे होगे ये ग्रीन इंडिकेशन दिखा रही है। इसका मतलब है कि micro hybrid हमारी गाड़ी का इस समय ऑन है। अब micro hybrid के कुछ बेनिफिट हैं प्लस कुछ नुकसान भी हैं। कई ड्राइवर्स को ये पसंद नहीं आता है। मान लीजिए कि मैंने ये गाड़ी का हमारा एसी ऑन करा, अब ये मेरी गाड़ी का इस समय एसी ऑन है, गर्मी का टेम्परेचर है, सब कुछ अच्छा है। अब ये मैंने गाड़ी का क्लच दबा के फर्स्ट गियर डाल के गाड़ी हल्की सी आगे, तो micro hybrid जैसा कि आप जानते हैं कि वो स्विच ऑन है, जैसा कि मैंने आपको दिखाया। इसको समझने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, अभी आप देख सकते हैं कि गाड़ी मेरी चल रही है, सेकेंड गियर में मेरी गाड़ी है, सीट बेल्ट की बीप आ रही है जो कि मैंने अभी नहीं लगाई है, बट यूजुअली मैं लगाता हूँ। अब मैं गाड़ी को जैसा कि आप देख रहे हैं, ये मैंने साइड लगाई गाड़ी और मेरा micro hybrid का बटन ऑन है, मेरा एसी ऑन है और मैं हेडलाइट भी अगर ऑन कर देता हूँ, आप देख सकते हैं हेडलाइट गाड़ी की ऑन है और मैंने ये न्यूट्रल करके गाड़ी को क्लच छोड़ा और जैसे ही आप देखेंगे गाड़ी मेरी ऑटोमेटिकली बंद हो गई। मैंने कुछ भी नहीं करा है, मेरा सेल्फ पे हाथ भी नहीं गया है, गाड़ी अपने आप बंद हो गई है। अब मेरा एसी ऑन तो है लेकिन कूलिंग नहीं हो रही है, हेडलाइट ऑन है, एसी ऑन है, मेरा म्यूजिक सिस्टम ऑन है, तो बैटरी पे जो इम्पैक्ट है वो ट्रिपल पड़ रहा है इस समय, क्योंकि गाड़ी ऑटोमेटिक बंद हो गई है, एसी ऑन है, कूलिंग नहीं है, हेडलाइट ऑन है, बैकलाइट्स ऑन है। तो ये यूजुअली बैटरी पे जो है वो काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट डालता है। अब क्या होगा, ये जो सरकार ने लॉन्च करा है, जो mahindra ने हमें दिया है, आप देख सकते हैं यहाँ पे ये स्टार्ट एंड स्टॉप बटन के इंडिकेशन जल रहा है, इसमें लाइट जल रही है ग्रीन कलर की। तो सरकार ने इसलिए दिया है कि जैसी गाड़ी आके किसी भी रेड सिग्नल पे रुकती है या जाम में रुकती है और ड्राइवर जैसे ही इसे न्यूट्रल करके क्लच छोड़ता है तो गाड़ी जो है ऑटोमेटिक बंद हो जाएगी, जिससे आपका डीजल की एफिशिएंसी बचेगी। हाँ, ये बिल्कुल ठीक बात है, डीजल की एफिशिएंसी इससे बचती है, बट इसके जो मैं ड्राइव करता हूँ मेरे को प्रॉब्लम ये है कि मेरे को एसी गाड़ी का रखना होता है ऑन, और ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। अगर आप जाम में फंसे हुए हैं और आप चल चल के न्यूट्रल करके रोक रहे हैं, गाड़ी बार बार बंद हो रही है। अच्छा, अब गाड़ी ऑन क्या करना है, आप देख रहे हो मेरा सेल्फ, मेरी चाबी इधर लगी हुई है, मेरे को कुछ नहीं करना है, मेरे को बस ये मैंने क्लच दबाया और गाड़ी फिर से ऑन हो गई। ये है micro hybrid. अब आप देख सकते हैं हेडलाइट भी गाड़ी के ऑन है, एसी दोबारा कूलिंग करने लग गया, गाड़ी ऑन हो गई है। तो कुछ इसके बेनिफिट्स हैं, कुछ लोगों को ये पसंद आता है, कुछ लोगों को नापसंद भी आता है। अब आप मेरे से ये पूछेंगे कि भाई ये तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, ये तो बार-बार गाड़ी बंद हो जाती है, तो इसका एक सॉल्यूशन है, लेकिन वो सॉल्यूशन आपको बार-बार करना पड़ेगा। सॉल्यूशन क्या है, जैसे ही आप गाड़ी में बैठेंगे तो आपको ये वाला बटन जो है एक बार आपने प्रेस करना है और इसकी लाइट जो है वो ऑफ हो जाएगी। ये देख सकते हैं आप, लाइट ऑफ हो गई। अब क्या है, लाइट ऑफ होने के बाद अब गाड़ी का micro hybrid काम करना बंद कर दिया है। अब आप गाड़ी को न्यूट्रल रखें, गियर में रखें, क्लच छोड़ें, रेड लाइट पे रुकें, जाम में रुकें, गाड़ी आपकी बंद नहीं होने वाली है। तो इस तरीके से हम इसको बंद भी कर सकते हैं और इसको ऑन भी कर सकते हैं। लेकिन एक चीज़ आपको हमेशा ध्यान रखनी है कि जब भी आप गाड़ी बंद करके गाड़ी में बैठेंगे, micro hybrid का बटन आपको ऑटोमेटिकली गाड़ी ऑन करके देगी, ये इसके सिस्टम में फीडेड है। तो अगर आपको ये फीचर का फ़ायदा नहीं उठाना है, आप नहीं इंटरेस्टेड हैं डीजल बचाने में, तो आपको हर बार बैठने पे ये बटन ऑन करना ही पड़ेगा। जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ, अभी आप देख सकते हैं ये मैंने अभी बटन बंद करा है, इसमें कोई लाइट नहीं जल रही है। अब मैं एक बार गाड़ी को बंद कर देता हूँ, ये मैंने गाड़ी कर दी बंद। अब मैं दोबारा गाड़ी को स्टार्ट करूंगा, आप देख सकते हैं गाड़ी मेरी दोबारा स्टार्ट हुई है। और micro hybrid के बटन पे अगर हम जाएंगे तो ये फिर से ऑन ऑटोमेटिकली हो चुका है, जिसका मतलब ये है कि अगर मैं गाड़ी को थोड़ा सा आगे बढ़ाऊंगा और फिर रोकूंगा और उसके बाद मैं छोड़ दूंगा तो गाड़ी जैसे इतना कम डिस्टेंस है इसमें गाड़ी बंद नहीं होती है। लेकिन अगर आप गाड़ी थोड़ा सा ज़्यादा चला के ला, लाते हैं और सब कुछ छोड़ देते हैं, गाड़ी मेरी ऑटोमेटिकली, जैसे मैंने आपको इससे पहले बताया, बंद हो जाती है। तो ये कुछ फ़ायदे थे micro hybrid क्या है क्या नहीं है उसके। आगे की जानकारी और cars के लिए और cars के फीचर के लिए बने रहिए, जुड़े रहिए मेरे चैनल से। लाइक नहीं किया है तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करना ना भूलें। Thank you.